अब स्वागत करता हूं आपका हमारी यूटूब चैनल फिडी बेंग पर दिया सातियों अगर आपका भी सफना है दिली पुलिस में कॉंस्टेबल के पद पर बर्थी होने का और आप इंतिजार कर रहे हैं दिली पुलिस कॉंस्टेबल की वेकेंसी का की वेकेंसी का के साथ में आज किस वीडियों हम डिस्कुस करेंगे तो बिना स्किप के बिना छोड़े अंग तक आप जरूर देखेगा ताती आपसे एक रिक्वेस्ट है चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें पहला आइकन जरूर प कि लेकिन दोस्तों आपकी वेकेंसी अभी वेकेंसी नहीं आ रही है आपने ये भी जानकारी मिली होगी जनुवरी दोहजार पचीस में आपको वेकेंसी का नोटिपिकेशन देखने हैं करने को मिल सकता है लेकिन दोस्तों आपने बात करने वाले हैं के उपर कि आखिरकार एससी वेकेंसी लेने वाली है एससी के थुरू आपकी वेकेंसी आने वाली है तो जो एससी का कलेंडर है उसमें वेकेंसी का नोटिपिकेशन कब का मेंसन कर रखा है तो दोस्तों कलेंड कर रहे हैं इसका नोटिफिकेशन 27 अगस्ट 2024 को आना है इसकी 5 अक्टूबर 2024 तक आप ओनलाइन अपलाई कर सकते हैं और जनुवरी फरवरी 2025 में इसकी एक्जाम होने वाली है याने कि दोस्तों सितम आपका अगस्ट के बाद में इसमें कोई भी वेकेशन का नोटिफिकेशन मेंसन नहीं कर रखा कैनी की कुल मिलाकर बात यह है कि अगस्ट के बाद में ससी अपना कलेंडर अपडेट करने वाली है जिया सात्यों ससी जो अपना कलेंडर अपडेट करेगी उस कलेंडर में आपकी दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल की वेकेंसी आपको 100% देखने को लेकिन कुल मिलाकर के बात यह है कि पांच सितंबर से पहले-पहले आससी अपना कलेंडर जारी करने वाली है और उसमें आपके दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल की वेकेंसी मेंसन होगी कौन से मैने में आएगी और दोस्तों अभी तक यह कंपरम नहीं है कि वेकेंसी जनवर अप्डेट होगा इसमें आपकी SSC दिल्ली पुलिस कोंस्टेबल की वेकेंसी दूसरी दिल्ली पुलिस MTS की वेकेंसी 100% निकालने वाली है तो अब इंतजार आपको एक ही चीज़ का होना चाहिए कि कब कलेंडर जारी क्या जाएगा बाकी दूस्तों आप अपनी तयारी कंट अपको वीडियो के अमाद दिल्ली पुलिस में जारी है तो दोस्तों अपनी तयारी आप कंटेन्यूर रख सकते हैं बाकी और जैसे हमें कोई और अपडेट मिलेगा तो तुरंद हम आपको वीडियो के अमाद दिन से सुखिश करेंगे इस वीडियो में इतना ही जहें से ब झाल